तो अभी gxchain coin की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस ऑलमोस्ट 2.2 यूएसडीटी से ऊपर चल रही है। 15 मिनट में अच्छा खासा मूवमेंट हमें ऊपर की तरफ देखने को मिल रहा है। 2.2 वाले एरिया से 2.27 वाला एरिया टच किया और लगातार ऊपर की तरफ हमें मूवमेंट अभी देखने को मिल रहा है। उसके प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करें कौन से आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स हो सकते हैं। प्रीवियसली हमने इससे रिलेटेड एंट्री पॉइंट शेयर किए थे, वीडियो शेयर किया था। वहाँ पर अगर आपने एंट्री ली होगी तो यहाँ पर आपको अभी प्रॉफिट हो रहा होगा और नेक्स्ट टारगेट कौन से हो सकते हैं, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा सौ रुपये का इथेरियम साइन अप बोनस और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी इथेरियम अर्न कर सकते हैं। आप अगर अपने दोस्तों को रेफर करेंगे तो थ्री हंड्रेड रुपीज़ का इथेरियम आपको देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर रेफर करके भी अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। डेली क्लोजिंग की बात करें तो लगातार इसकी प्राइस में रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिला। प्रीवियसली एक अच्छा खासा पंप सेवन सेंट से लेके फाइव पॉइंट सेवन वाला एरिया टच किया। उसके बाद यहाँ पर अच्छा खासा रिट्रेसमेंट 1.2 वाला एरिया यहाँ पर टच किया, फिर एक क्विक मूवमेंट था। यहाँ पर हमने वीडियो शेयर किया था कि अगर <clears throat> यहाँ पर भी आपको सेल आउट करवाया किया था, हमने बताया था कि कौन से एरिया पर आपको सेल आउट करना है। उसके बाद हमने एंट्री पॉइंट्स पे बताए थे। यहाँ पर हमने टू बताया था कि टू यूएसडीटी वाला जो एरिया है ये इसने एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया मेंटेन किया हुआ। इससे नीचे अगर जाता है तो यहाँ पर आपको 1.5 से लेके 1.6 वाले एरिया तक इसको बाई करना है। यहाँ पर हमने शेयर किया था और 1.23 वाले वाला एरिया इसने टच किया था। एक अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिला। उसके बाद वापस रिट्रेसमेंट था, यहाँ पर 1.6 वाले एरिया को वापस टच किया, 7 वाले एरिया को। तो टू यूएसडीटी पर एक एंट्री, उसके बाद वहाँ से अगर नीचे आता है तो आपको एक्युमुलेट करना है 1.8, 1.6 वाले एरिया था। फिर आपको यहाँ पर क्विक प्रॉफिट वापस से देखने को मिला था। अभी इसकी प्राइस 2.2 यूएसडीटी चल रही है। अभी इसने 2 यूएसडीटी वाला एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया जो है वो मेंटेन किया हुआ है और यहाँ एक स्टेबिलिटी भी हमें देखने को मिल रही है। आने वाले दिनों में इसकी प्राइस हमें यहाँ से थ्री यूएसडीटी और फोर यूएसडीटी और अपना जो प्रीवियस हाई है 5.7 यूएसडीटी वाला एरिया ऑल टाइम हाई, ये वाला एरिया भी ये टच करता आपको दिख सकता है। तो यहाँ से अगर आप एंट्री इसमें लेना चाहते हैं, अगर प्रीवियसली आपने अंडर टू यूएसडीटी एंट्री ले रखी है तो आप शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से भी उसको होल्ड कर सकते हैं और नेक्स्ट आपका टारगेट जो है 5.7 यूएसडीटी वाला एरिया या उससे ऊपर नया हाई बना तो वहाँ तक का आपका हो सकता है। अभी एंट्री लेना चाहते हैं तो देखिए यहाँ से एक अच्छा मूवमेंट इसमें देखने को मिला। अभी फोर आवर के चार्ट में देखें, फोर आवर के चार्ट में भी अच्छा मूवमेंट है। यहाँ से थोड़ा रिट्रेसमेंट अगर देखने को मिलता है, थोड़ा वेट कर सकते हैं। टू यूएसडीटी का राउंड में 2.1 तक अगर इसकी प्राइस आती है, देखिए यहाँ से हमने 2.15 वाले एरिया वाले तक देखा तो चांसेस अभी कम दिख रहा है यहाँ पर कि टू यूएसडीटी से नीचे इसकी प्राइस देखने को मिले, क्योंकि इस एरिया को उसने अच्छा खासा मेंटेन किया हुआ है। ये सपोर्ट एरिया जो है टू यूएसडीटी वाला एरिया, ये अच्छा खासा सपोर्ट एरिया इसने मेंटेन किया हुआ है और यहाँ से एक ज़रूर हमें टू अंडर टू यूएसडीटी से नीचे वाला एरिया देखने को मिला था और ये वाला एरिया भी इसने यहाँ पर भी एक अच्छा मूवमेंट लिया था नीचे की तरफ।
तो यहाँ पर बहुत लोगों ने एंट्री ली होगी, यहाँ पर हमने एंट्री पॉइंट्स बता, बताए थे अंडर टू यूएसडीटी वाले एरिया पर। तो अभी इसकी प्राइस आपको टू यूएसडीटी अंडर तो मुश्किल है कि यहाँ ये जाए, क्योंकि Bitcoin ने स्टेबिलिटी यहाँ पर मेंटेन की हुई है। हाँ, Bitcoin अगर और डगमगाता अभी फोर्टी थ्री थाउजेंड के अराउंड में ट्रेड कर रहा है, फोर्टी थ्री थाउजेंड से नीचे फोर्टी टू थाउजेंड एट हंड्रेड के अराउंड में। Bitcoin फोर्टी वन थाउजेंड वाले एरिया तक अगर जाता है तो फिर इसकी प्राइस आपको टू यूएसडीटी के अराउंड में देखने को मिल सकती है। तो आपकी फर्स्ट एंट्री जो है 2.15 के अराउंड में हो सकती है। दूसरी एंट्री यहाँ पर आपको जिस अमाउंट से आपको एंट्री लेनी है उसके 50% अमाउंट से एंट्री लें। दूसरी एंट्री यहाँ पर थोड़ा नीचे अगर आता है तो टू यूएसडीटी या फिर 1.95 के अराउंड में और 1.8 ये एंट्री आपके लिए रहेगी। आपको एक्युमुलेशन करना है, जो बाई प्राइस है वो उसको एवरेज करना है। ऐसा नहीं कि आपने वो 2.15 पर ही पूरा अमाउंट झोंक दिया और वहाँ से नीचे आए फिर आपके पास कुछ नहीं है, आपको टेन परसेंट का लॉस हो रहा है, फाइव परसेंट का लॉस हो रहा है, या फिर उसके लिए स्टॉप लॉस ज़रूरी है फिर कि आपने 2.15 पर एंट्री ली, two point two U S D नीचे जाएगा तो आपको यहाँ पर टू यूएसडीटी पर स्टॉप लॉस लगाना है, या फिर आपके पास और अमाउंट होना चाहिए एक्युमुलेशन के लिए, एवरेज बाइंग के लिए। तो ये चीज़ ज़रूरी है। तो यहाँ से आप अगर एंट्री देख रहे हैं तो ये वाले एरियाज जो है आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, two point one five, two U S D T और वन पॉइंट एट यू वाला एरिया। यहाँ से हालांकि डेली क्लोजिंग या फोर आवर वाली क्लोजिंग जो है वो टू यूएसडीटी से ऊपर ही आपको देखने को मिलेगी, लेकिन एक विक आपको देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट आपके ऊपर की तरफ जो टारगेट्स हैं, क्विक टारगेट्स, यहाँ पर अगर बात करूँ तो 2.5 से लेकर 2.6 वाले जो एरिया है ये अच्छा खासा रिजेक्शन एरिया है इसको। इस वाले एरिया से यहाँ पर इसको प्रीवियसली भी एक महीने से बहुत बार रिजेक्शन मिला है। प्रीवियसली इसने ट्राई किया और इस एरिया से बहुत बार इसको रिजेक्शन मिला है। तो यहाँ पर 2.6 वाला एरिया, 2.5 से लेकर 6 वाला एरिया, ये अच्छा खासा रिजेक्शन एरिया, इससे ऊपर डेली क्लोजिंग करता है तो सपोर्ट एरिया भी देखने को मिलेगा, लेकिन अभी तक इससे ऊपर डेली क्लोजिंग नहीं हो पाई। एक आध बार यहाँ पर हुई थी लेकिन वो कोई खास यहाँ पर क्लोजिंग नहीं थी, एक डोजी देखने को मिला और यहाँ से फिर सेल आउट भी हमें देखने को मिला था। तो फिर इसकी उतनी अच्छी स्टेबिलिटी नहीं देखने को मिली कि उससे ऊपर डेली क्लोजिंग के बाद दो चार दिन स्टेबिलिटी भी मेंटेन होना जरूरी है कि यहाँ पर इसने भी स्टेबिलिटी मेंटेन की हुई है। तो 2.56 वाला एरिया, उससे ऊपर वाले एरिया भी ऑलमोस्ट 2.3.5 से लेकर 6 वाले जो एरिया है, ये वाला एरिया इसको अच्छा खासा रिजेक्शन एरिया है। और नेक्स्ट टारगेट 5.7 वाला एरिया जो नेक्स्ट इसका ऑल टाइम हाई है। तो जो लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से इसमें होल्ड कर रहे हैं वो यहाँ पर ऑलमोस्ट इसकी प्राइस 10 से ऊपर तक देख सकते हैं, 10 से 15 यूएसडीटी वाला टारगेट सेट कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म वाले यहाँ पर सिक्स यूएसडीटी 5.7 या सिक्स, सिक्स पॉइंट फाइव वाला एरिया देख सकते हैं। अच्छा खासा पोटेंशियल इस कॉइन में के अंदर, यहाँ पर प्रीवियसली इसने अच्छा प्रॉफिट दिया है। क्विक प्रॉफिट के लिए आप इसमें एंट्री ले सकते हैं, एज अ ट्रेडर एंट्री ले सकते हैं, एज अ ट्रेडर।
आप थ्री यूएसडीटी से ऊपर वाला एरिया देख सकते हैं। बाकी ये मेरा खुद का ओपिनियन है, आप किस टाइप से मार्केट को देखते हैं, आ, आपका ओपिनियन क्या है, आप की रिसर्च और रिस्क के हिसाब से यहाँ पर बाय करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस, कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं देते हैं। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से ताकि आपको थोड़ा सा नॉलेज हो सके। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.